हलो दोस्तों बॉलिविड इंडेस्ट्री से एक बहुत ही बुरी खबर आ रही है एक्टर इर्फान खान की मृत्ति हो चुकी है जी हां दोस्तों मंगलवार को ही उन्हें कॉलोन इंफेक्शन के कारण मुंबई के कोकिला बें धिरुबाई एमबानी होस्पिटल में भरती किय गया था उनकी उम्र 54 साल है भी तो दोस्तों ये खबार आ रही कि 54 साल की उम्र में इर्फान खान की मृत्ति हो गई है ओफिशली यह चीज अनौंस अभी हुई नहीं है लेकिन एक मशूर फिल्म डारेक्टर फिल्मेकर शोजित सरकार ने ट्वीट करके इस बारे में जानक उन्होंने इसके बाद कॉंडोलेंस दिया है उनकी वाइफ को उनके बच्चे को और कहा है आखरी में ओम शान्ती इर्फान खान सेल्यूट सो यह सा कुछ ट्वीट किया है शोजित सरकार ने इर्फान खान की मृत्यों पर जिया दोस्तों और अब हम चलिए थोड़ा सा बा बॉलिवट में ब्लॉकबस्टर इंटरनेशनल ब्लॉकबस्टर जो उनकी है वो है स्लमडग मिलेनियर जुरासिक वर्ल्ड अमैजिंग स्पाइडर मेन एं लाइफ पाई और जब हम उनकी बॉलिवट फिल्म की बात करें तो उन्होंने अपना करियर स्टार्ट किया था प्यदर 2014 में बनाई उन्डे 2014 में बनाई पीकू 2015 में बनाई थी तलवार 2015 में बनाई थी हिंदी मीडियम 2017 में बनाई थी और एक नई लेटेस उनकी मूवी आई थी वो भी हिंदी मीडियम के ही प्लॉट पे बैसिस थी इंग्लीश मीडियम तो दोस्तों ये थी आज की trending news जो हमको पता चली है कि एक्टर इर्फान खान की मृत्तियों हो चुकी है 54 साल की उम्र में मंगलवार को ही है उन्हें धिरुबई अम्मानी उस्पिटल में शिफ्ट किया गया था और थोड़े दिन पेले हमने सुना था कि उनकी माता जी की भी मृत्तियों हो गई थी जहां पर वो नहीं जा पाये थे कोरोना वारेस पेंडेमिक के काराण और अब ये खबर बहुती दुख वाली खबर आई है कि इर्फान खान की भी मृत्तियों हो गई है चोमन मर्श की उम्र में